न्यू रेसिपीज़ देखने के लिए सब्सक्राइब करें Anita's Kitchen channel को और इस बेल आइकन को ज़रूर दबाएं मेरी रेसिपीज़ सबसे पहले देखने के लिए। Hi friends, you are most welcome to my channel Anita's Kitchen. So friends, आज मैं आप सबके साथ Dabeli की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो कि एक गुजराती Street Food है। ये बहुत ही ज़्यादा tasty होता है और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने Friends एंड रिलेटिव्स के साथ शेयर करना ना भूलें। तो चलिए देख लेते हैं इसकी रेसिपी। Dabeli बनाने के लिए हमें चाहिए Dabeli बनाने के लिए सबसे पहले हम Dabeli का मसाला बना लेते हैं। तो उसके लिए एक बड़ा चम्मच सफ़ेद तिल पैन में डालें और इसे चलाते हुए लो फ्लेम पर भून लीजिए। जब सफ़ेद तिल भुन जाए, यानी कि इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाए, तब इसमें एक बड़ा चम्मच ग्रेटेड कोकोनट डालें, यानी कि पिसा हुआ सूखा नारियल डालें और इसे मिक्स करने के बाद एक प्लेट में निकाल लीजिए। अब हम उसी पैन में आधा छोटा चम्मच तेल डालेंगे। अब हम इसके अंदर एक छोटा चम्मच सौंफ डालेंगे। सौंफ के साथ ही इसमें एक छोटा चम्मच साबुत धनिया, दालचीनी, छः लौंग और आधी छोटी चम्मच काले मिर्च, एक छोटा चम्मच जीरा और दो साबुत लाल मिर्च डाल देंगे। अब हम इसे लो फ्लेम पर चलाते हुए भून लेंगे जब तक इसमें से खुशबू ना आ जाए या फिर इसका हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए। आप चाहें तो इन्हें सूखा भी भून सकते हैं, लेकिन तेल में ये बहुत अच्छे से भुन जाता है। ये देखिए, अब ये मसाला भुन चुका है अच्छे से। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए। तो मैंने इसे प्लेट में निकाल लिया है ठंडा होने के लिए। अब मसाले जब ठंडे हो जाए तब इसे मिक्सर ग्राइंडर जार में डाल दीजिए और इसका एक पाउडर बना लीजिए। तो ये पाउडर यहाँ पर बिल्कुल रेडी है। आप देख सकते हैं, इसे बहुत ही बारीक पीसना है। देखिए इस तरीके से मसाला अब रेडी हो गया है। अब इसे निकाल लीजिए। तो यहाँ पर ये Dabeli का मसाला रेडी है। वैसे तो ये रेडीमेड बाहर भी मिल जाएगा, लेकिन अगर आपको ना मिले तो आप इस तरीके से इसे घर में भी बना सकते हैं। तो चलिए अब Dabeli की stuffing बनाते हैं। तो उसके लिए एक बड़ा चम्मच मक्खन और एक छोटा चम्मच तेल पहले कढ़ाई में डालें और इसे पिघलने दें। जब मक्खन पिघल जाए तब इसके अंदर बारीक कटे हुए प्याज डालें। मैंने यहाँ पर एक छोटा प्याज लिया है। अब हम इसे लो फ्लेम पर सौटे कर लेंगे, यानी बस हमें इसे पिंक ही करना है।
ये जब प्याज जब हमारे सौटे हो जाए तब हम इसके अंदर आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी और एक छोटा चम्मच नमक डाल देंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि हमारे मसाले जो हैं वो जले ना। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। सारा प्रोसेस हमें लो फ्लेम पर करना है। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच Dabeli masala डालेंगे। ज़्यादा मसाला नहीं डालना है वरना stuffing जो है कड़वी हो सकती है, तो इसलिए बस एक बड़ा चम्मच Dabeli masala डालें और बाकी का मसाला आप कंटेनर में भी रख सकते हैं आगे इस्तेमाल करने के लिए। अब ये मसाला जो है लो फ्लेम पर भुन चुका है, इसका तेल ऊपर आ गया है। अब हम इसमें दो बड़े चम्मच इमली और गुड़ की खट्टी मीठी चटनी डाल देंगे और इसे भी मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर एक कप उबले हुए आलू डाल देंगे। तो ये उबाल कर मैंने इन्हें मैश कर लिया है। यहाँ पर मैंने चार मीडियम साइज़ आलू इस्तेमाल किए थे। अब इसे बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। आलू को आप चाहे तो बिल्कुल पूरा मैश कर लीजिए या फिर आलू में आप थोड़ी सी बाइट भी रख सकते हैं। तो आपको आलू को तब तक ऐसे चलाना है जब तक ये कढ़ाई से बिल्कुल अच्छी तरीके से ना छूट जाए। ये देखिए, अब आलू जो है कढ़ाई से बिल्कुल अच्छी तरीके से छूटने लगा है, मसाला छूट चुका है। तो इसका मतलब मिश्रण जो है बिल्कुल रेडी है। अब मैंने इसे प्लेट में निकाल लिया है। अब हम इसके ऊपर सूखा नारियल डालेंगे, यानी कि पिसा हुआ सूखा नारियल डालेंगे। अब इसमें बारीक कटे हुए प्याज भी डाल देंगे। अब इसमें फ्रेश अनार के दाने डाल देंगे, हरा धनिया। तो यहाँ पर ये जो Dabeli की stuffing है बिल्कुल रेडी है। अब हम Dabeli के लिए पाव काटेंगे। तो पाव को इस तरीके से बीच में से काट लीजिए। अब हम सबसे पहले इसमें टमाटर की चटनी लगाएंगे। तो ये नीचे टमाटर की चटनी लगा लीजिए और ऊपर भी पाव के टमाटर की चटनी लगा लीजिए। अब हम इसके ऊपर इमली और गुड़ की खट्टी मीठी चटनी डालेंगे। मैं जल्दी ही इस चटनी की रेसिपी भी आपके साथ शेयर करूंगी। तो ये दोनों तरफ पाव पे लगा लिया है। अब हम इसके अंदर Dabeli की stuffing भरेंगे इस तरीके से।
थोड़े से अनार डाल दीजिए और यहाँ पर ये सेव भी डाल दीजिए। यहाँ पर आप चाहें तो आलू भुजिया इस्तेमाल कर सकते हैं, सेव ना मिले तो मैंने आलू भुजिया ही इस्तेमाल करी है क्योंकि यहाँ पर सेव अवेलेबल नहीं थे। तो ये दोनों पाव जो है रेडी हो चुके हैं। अब हम इन्हें फ्राई कर लेंगे, सॉरी थोड़ा सा टोस्ट कर लेंगे। तो उसके लिए पैन में मक्खन डालें। मक्खन जब पिघल जाए तब इसके ऊपर पाव रख दीजिए, इसके ऊपर भी मक्खन डाल दीजिए। अब इसे पलट दें। ये देखिए कितने अच्छे क्रिस्प लग रहे हैं। ये टोस्ट करने के बाद काफ़ी अच्छे क्रिस्प और सॉफ्ट भी हो जाते हैं और बहुत ही tasty लगते हैं। ये देखिए दोनों तरफ से ये रेडी हो गए हैं। तो चलिए अब इन्हें सर्व करते हैं। तो ये Dabeli जो है मैंने इसे सर्व कर दिया है। बहुत ही tasty, बहुत ही सुंदर गुजराती Street Food है ये। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने एक्सपीरियंस तो ज़रूर शेयर कीजिएगा, साथ में अपने सजेशंस भी शेयर करते रहिएगा। और आप मुझे बताते रहिएगा कि आपको कौन सी रेसिपी चाहिए ताकि मैं उसको अपलोड कर सकूं। तो चलिए मिलती हूँ आपसे फिर से एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, thank you so much for watching my video.